आज की इस वीडियो में में आपको planning और forecasting के दर्मियाद जो differences है जो इनका concept है easy way में example के चाहत बताऊँगा वीडियो को end तक देखेगा ताकि आपको complete information मिल सके देखें simple word में अगर कहूं तो planning में सिर्फ हम specific action या resources और deadline को set करते हैं ताकि हम किसी goal को achieve कर सके हैं like किसी goal को achieve करने के लिए जो हम strategies बनाते हैं जो हम a system set करते हैं उसको planning कहते हैं but forecasting में क्या हता है forecasting में हम जो historical data है जो historical आने वाले वक्त में क्या हो सकता है आने वाले future की prediction करना आने वाले future में क्या क्या मसले आ सकती है हमारी for example just अगर business है तो business की forecast करनी है तो हम देखते हैं जो हमारी product है उसके आने वाले time में लोगों का क्या taste बदल सकता है लोगों की buying power में फरक आ सकता है like लोगों के पास पैसे काम होंगे तो हमने फिर अपनी packing में difference करना है product को सस्ता करना कैसे करना trend क्या होंगे आने वाले नेने design आएंगे तो ये सारी चीजों का analysis करना इस statistical data का future की prediction करना ये forecasting होती है but planning में हम अपने goals जो हैं उसको achieve करने के लिए specific action लेते हैं अपनी deadlines बनाते हैं resources का इस्तमाल करते हैं planning जो होतीeterae ए लांग्टरम goals को achieve करने के लिए हम शौर्टरम in planning में काम करते हैं जो forecasting होती है जो जो shortटरम और long-term दोनों को predict करती है अभी जो हमारे साथ मसलिम साहिल हो सकती है वो और ज्यदा आने वाले future में क्या में क्या हो सकती है उसको भी यह predict करती है forecasting और planning में हमारा main focus होता है successful होना है अपनी strategies को अपने plans को execute करवाना है अपने जो actions है निने resources है जो हमारी operations है उनको run करना है उनको कैसे आपने अच्छे तरीके से run करना है अपने risk को manage करना है specific strategies और plan के तुरू but forecasting में क्या होता है हमारा main focus होता है predictions भी होता है वो market और historical data को देख के हम analysis करते हैं कि क्या हो सकता है ठीक है इसमें risk बगएरा की बात करते हैं कि future में हमें किस किसम के risk जो है वो देखने को मिल सकते है कितने losses हो सकते हैं हमें हमारी कितनी product या हमारी कितनी चीज़ें डूब सकती है planning जो है regular basis पे update और revise होता करते हैं ठीक है regarding to change goals के मताबिक उसको जो है आप update कर सकते हैं चेंज कर सकते हैं बड जो prediction है उसको हम new trend की base पे ही और future trend की base पे ही इसके अंदर changing कर सकते हैं जो forecasting है उसमें जो new trend आने वाले हैं जो future में new trend आने वाले हैं उसकी base पे ही हम इसके अंदर changing करते हैं forecasting में जो accuracy है उसको evaluate करने के लिए future prediction की जाती है planning के result को review करने के लिए future plan को adjust किया जाता है उसकी through जो है आप एक अपना system जो है आप अपनी strategies बनाते हैं तो ये इन दोनों के दर्मियान differences था इनका concept था I hope आपको clear हो चुका होगा वीडियो ची लगी हो तो subscribe और like करना मत बूलिएगा अपना ख्यार लगएगा गुड़ बाई